Welcome to my channel Deep Computer Education. Friends, आज की क्लास में हम Review टैब में Hide ink टॉपिक को समझेंगे। तो आइए चलते हैं, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। वर्ड ओपन कर लेंगे। Review टैब में आज का हमारा टॉपिक है hide ink. Hide all of the ink in your document, यानी कि आपके डॉक्यूमेंट में कोई भी इंक का अगर यूज़ किया गया है तो उसको ये हाइड कर लेता है, यानी कि छुपा देता है। तो इस हाइडिंग ऑप्शन को समझने के लिए हमको पहले Draw tab इस पे चलना होगा। ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की न्यू टैब है Draw tab, तो इसको हम समझ लेते हैं पहले। इसमें हम इसको पहले इसका ओवरव्यू देख लेते हैं। जैसे कि इसमें टूल्स में सबसे पहले हमारे पास इरेजर है, जिससे हम कोई भी इंक को इस डॉक्यूमेंट में मिटा सकते हैं। इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ पेन्स हैं, जैसे कि पेंसिल, पेन या हाइलाइटर। इन तीनों का यूज़ करके आप कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं। कन्वर्ट, कन्वर्ट ग्रुप में इंक टू शेप, हम कोई भी इंक से कोई भी ड्रॉ करते हैं, कोई भी इमेज या कुछ भी, तो उसको ये शेप में कन्वर्ट कर देता है। Next option is ink to math, convert hand written mathematical expression to text. तो कोई भी हैंड रिटन मैथमेटिकल एक्सप्रेशन को ये टेक्स्ट में यानी फॉर्मूले में कन्वर्ट कर देता है। And next is insert drawing canvas. आप insert a drawing canvas to create space to drawing in. आप ड्राइंग कैनवास जो है वो अपने डॉक्यूमेंट में इंसर्ट कर सकते हैं इसकी मदद से। सो, सबसे पहले हाइडिंग ऑप्शन को समझने के लिए हम पहले कुछ पेन की मदद से क्रिएट करेंगे। जैसे कि मैंने ये पेन ले लिया और इसमें हमने फॉर एग्जांपल ये येलो कलर ले लिया। ओके, अब इसमें हम कुछ भी जैसे कि क्रिएट करेंगे, जैसे कि मैंने ये लिखा Deep Computer Education, तो ये मेरे चैनल का नाम है Deep Computer Education. ये मैंने इस पेन की इंक से जो है वो लिखा है, ड्रॉ किया है। तो अब हम Review टैब पे चलते हैं।
हाइडिंग ऑप्शंस को समझने के लिए। अब जैसे कि मैंने पेन की इंक से ये ड्रॉ किया है, लिखा है ये Deep Computer Education मेरे चैनल का नाम, तो इसे हम हाइड करना चाहते हैं, यानी कि छुपाना चाहते हैं, तो इस पे हम एरो पे क्लिक करेंगे एंड Hide ink इस ऑप्शन को हम इनेबल कर देंगे। This will not delete your ink, ये आपकी इंक को डिलीट नहीं करेगा बट इसको ये इनविजिबल कर देगा, यानी कि छुपा देगा। ये देखिए, जैसे ही मैंने इस ऑप्शन को इनेबल किया तो इस Deep Computer Education मेरे चैनल का नाम है, इसको इसने हाइड कर दिया है। अब फिर से आप इसे अनइनेबल कर देंगे तो देखिए ये फिर से जो है आपको नजर आने लगेगा। तो हाइडिंग केवल उस इंक को छुपाने का काम करता है। एंड नेक्स्ट, नेक्स्ट इसमें ऑप्शन है delete all ink in document. आप इस डॉक्यूमेंट में जो भी इंक का आपने यूज करके कुछ भी ड्रॉ किया है या क्रिएट किया है उसको आप डिलीट करना चाहते हैं हमेशा के लिए, तो उसको आप डिलीट ऑल इंक की मदद से कर सकते हैं। तो अब मैं डिलीट कर दूंगी, देखिए अब ये वापस नहीं आएगा, अब ये मिट चुका है हमेशा के लिए, डिलीट हो चुका है। तो इस टाइप से आप हाइडिंग का यूज करके छुपा सकते हैं या उस इंक को डिलीट कर सकते हैं। अब हम फिर से Draw tab पे चलते हैं। आप Review tab में हाइडिंग ऑप्शन को सीख चुके हैं। अब हम Draw tab पे चलते हैं और फर्स्ट टूल इरेजर को हम समझेंगे। इरेजर के लिए हम पहले कुछ ड्रॉ कर लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने लाइट ब्लू कलर लिया एंड मैंने ये स्काई जो है वो ड्रॉ कर रही हूँ, ये देखिए, और एक मैंने येलो कलर ले लिया, यहाँ पे मैंने सन ड्रॉ किया। तो अब इसको आप इरेज करना चाहते हैं, मिटाना चाहते हैं अपने ड्राइंग में से, डॉक्यूमेंट में से, तो आप इरेज पे क्लिक करेंगे। Then आप यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे इसे क्लिक करते ही ये हट चुका है। ऐसे ही आप इसे भी डिलीट करना चाहते हैं, देखिए ये भी हट चुका है। एंड लास्ट ये देखिए, ये भी इस डॉक्यूमेंट में से हट चुका है। तो इरेजर का यूज़ आप अपने डॉक्यूमेंट में क्रिएटेड कोई भी ड्राइंग को मिटाने के लिए कर सकते हैं। और इन डिफरेंट पेन्स का यूज़ कर सकते हैं हम कोई भी अपने ड्राइंग को क्रिएट करने के लिए, पेंसिल को, पेन को या हाइलाइटर को। तो अब हम नेक्स्ट ऑप्शन इसमें समझते हैं, यानी कि कन्वर्ट ग्रुप में इंक टू शेप, इसको हम समझेंगे। इसके लिए हम पेन ले लेंगे, इस एरो पे क्लिक करेंगे तो हम इसमें डिफरेंट, इसमें इसकी थिकनेस है, हम जितनी भी लेना चाहें इस पेन की थिकनेस वो ले सकते हैं। जैसे कि मैंने टू एम एम ये वाली थिकनेस ले ली और मैं कलर फॉर एग्जांपल येलो लेना चाहती हूँ और हम इंक टू शेप इस बटन को इनेबल कर देंगे साथ में। जैसे कि इस बटन को मैंने इनेबल कर दिया, अब ये इनेबल है, यानी कि कोई भी हम इंक से ड्रॉ करेंगे तो वो शेप में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हम यहाँ पे ये देखिए, जैसे ही मैंने एक इंक से एक तरह से एक सर्कल ड्रॉ किया था जो कि टेढ़ा मेढ़ा था थोड़ा, तो उसे सर्कल शेप में इसने कन्वर्ट कर दिया है। अब ऐसे ही हम डिफरेंट पेन का यूज़ करके डिफरेंट शेप्स बनाएंगे। मैंने ऑरेंज कलर ले लिया। देखिए मैंने एक ट्रायंगल बनाया था जो कि बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा सा था, तो उसे इसने ट्रायंगल शेप में कन्वर्ट कर दिया है। ऐसे हम डिफरेंट ले लेते हैं और भी कलर। फॉर एग्जांपल मैंने पिंक कलर ले लिया, पिंक कलर मैंने ले लिया है और अब हम डिफरेंट शेप बनाएंगे। देखिए स्क्वायर में से इसने कन्वर्ट कर दिया है स्क्वायर शेप में। अब ऐसे ही हम एक डिफरेंट पेन का यूज़ करते हैं। इस पेन का हमने यूज़ किया एंड हमने इंडिगो कलर, ये वाला कलर हमने ले लिया। इंक टू शेप हमारा बटन इनेबल रहना चाहिए। अब हम शेप बनाएंगे। ये देखिए, ये इसने रेक्टेंगल शेप में इसे कन्वर्ट कर दिया है, ये रेक्टेंगल शेप बन गई है। तो ऐसे ही आप इंक टू शेप बटन का यूज़ करके आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ शेप्स बना सकते हैं। और इसे हम अनइनेबल कर देंगे क्योंकि हम इन शेप्स को अब डिलीट करना चाहते हैं, तो इसको हम सिलेक्ट करेंगे एंड वन बाय वन हम इसको डिलीट करते चले जाएंगे। ये देखिए, ये सारी शेप्स जो हैं वो मैंने डिलीट कर दी हैं। अब कन्वर्ट में next option ink to math, हम इसको देखते हैं। इस पर हम क्लिक करेंगे। ये देखिए मैथ इनपुट कंट्रोल, इसमें आप जो यहाँ पे आप ड्रॉ करेंगे, लिखेंगे, उसका प्रीव्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें राइट के लिए एक पेन अवेलेबल है, इरेज आपको मिटाना है तो उसके लिए इरेजर अवेलेबल है, सिलेक्ट एंड करेक्ट, आप करेक्ट करना चाहते हैं कोई भी मिस रिकॉग्नाइज्ड इंक को तो आप इसे सिलेक्ट करके करेक्ट कर सकते हैं। क्लियर करना चाहते हैं इस फॉर्मूले को तो आप क्लियर कर सकते हैं। अभी हम राइट करेंगे, एक फॉर्मूला इसमें लिखेंगे हम। तो फॉर एग्जांपल हम एक फॉर्मूला इसमें बना रहे हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हम बना रहे हैं। अब इसमें हम इक्वल टू लिखेंगे एंड then इसका फॉर्मूला होता है A, A square plus टू ए बी, इसका प्रीव्यू आप ऊपर देख सकते हैं जो भी मैं लिख रही हूँ, प्लस बी स्क्वायर। देखिए इसका आप प्रीव्यू यहाँ पे देख रहे हैं, ए प्लस बी का whole square is equals to A square plus two A B plus B square. अब इसको आप अपने डॉक्यूमेंट में इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप इंसर्ट पे क्लिक करेंगे। देखिए ये फॉर्मूला जो है ए प्लस बी का होल स्क्वायर हमारे डॉक्यूमेंट में इंसर्ट हो चुका है। और एक इक्वेशन टूल्स की जो डिज़ाइन टैब है, जो मेरी इक्वेशन वाली जो वीडियो थी उसमें मैंने आपको दिखाया था, तो ये ओपन हो गई है। अब इसमें कोई भी फॉर्मूला आप क्रिएट कर सकते हैं। तो इस टैब से आप Draw tab में इसका यूज़ कर सकते हैं। अभी हम इसको डिलीट करना चाहते हैं तो ये डिलीट हो जाएगा। तो इंक टू मैथ का यूज़ आप इस टैब से कर सकते हैं। इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है ड्राइंग कैनवास का। आप अपने डॉक्यूमेंट में कैनवास को इंसर्ट कराना चाहते हैं तो इंसर्ट कर सकते हैं। ये देखिए इस पर मैंने क्लिक किया, क्लिक करते ही एक ये कैनवास जो है, एक बॉक्स जो है वो इंसर्ट हो चुका है। अब इसमें मैं कुछ भी क्रिएट करना चाहती हूँ तो वो मैं क्रिएट कर सकती हूँ। ये देखिए पेन से अपना हैंड रिटर्न कुछ भी, ये मैंने और थिक कर दिया इसको। ये देखिए मैंने सर्कल क्रिएट किया। इसके अलावा आप कुछ भी ड्राइंग टूल्स की फॉर्मेट टैब भी ओपन हो जाती है, तो आप इसमें कोई भी शेप भी इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप शेप भी इंसर्ट कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए आप इसमें shape fill, outline, shape effects और कोई भी इफेक्ट्स इसमें दे सकते हैं। तो इस टाइप से आप ड्राइंग कैनवास करके एक स्पेस में अपनी ड्राइंग क्रिएट कर सकते हैं। फिर से हम ड्रॉ पे जाएंगे और इनको वन बाय वन हम डिलीट कर देते हैं। ये देखिए डिलीट हो गया है। सो ये कैनवास जो है वो ड्राइंग करने के काम आता है। ओके फ्रेंड्स, आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। आई होप आपको आज का वीडियो समझ में आ गया होगा। आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी पूछनी हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आपको आज का वीडियो पसंद आया तो please like, share and comment this video and subscribe to my channel, जो मुझे मोटिवेट करती है आपके लिए नए नए वीडियोस क्रिएट करने में।